नमश्कार मैं सुनीता कथा मंथन में आप सब का स्वागत करती हूँ कथा मंथन में आज सुनिए प्रेम चंद्र जी की कहानी विद्वन्स जिला बनारस में बीरा नाम का एक गउँ है वहाँ एक विद्वा वृधा संतान ही इन गौडिन रहती है जिसका भुनगी नाम था उसके पास एक दूर भी जमीन ना थी और ना रहने का घर ही था उसके जीवन का सहारा केवल एक भाड था और गाउं के लोग प्राया एक बेला चबेना या सत्तु पर निर्वा करते ही हैं इसलिए भुनगी के भाड पर नित्य भीर लगी रहती वह जो कुछ भुनाई पाती वही भून या पीसकर खा लेती और भाड ही की जोपड़ी के कौने में पड़ी रहती वह प्राते काल उटती और चारो और से भाड जोकनी के लिए सूखी पत्यां बटोर लाती भाड के पास ही पत्यों का एक बड़ा सा धेर लगा रहता था दुपहर के बाद उसका भाड जलता था लेकिन जब एकाद शीया पूरन मासी के दिन प्रता अनुसार भाड ना चलता या गाओं के जमीदार पंडित उधैवान पांडे के दाने भुनने पड़ते उस दिन उसे भी भूके ही सो रहना पड़ता पंडी जी उससे बेगार में दाने ही न भुनवाते थे उसे उनके घर का पानी भी भरना पड़ता था और कभी-कभी इसे तुसे उसे अपना भाड भी बंद रहना करके रखना पड़ता था वैपंडी जी के गाओं में रहती थी इसलिए उन्हें उससे सभी प्रकार की बिगार लेने का तो पूरा ही अधिकार था उसे अन्याय नहीं कहा जा सकता है अन्याय केवल इतना था कि बिगार सूखी लेते थे क्योंकि उनकी धार नहीं है थी कि जब खाने ही को दिया गया तो बिगार कैसी किसान को अधिकार है कि बैलों को दिन भर जोतने के बाद शाम को खुटे से भूका भी बांदे यदि वह ऐसा नहीं करता तो यह उसकी दयालुता नहीं है केवल अपनी हित की चिंता है और पंडिच जी को इसकी चिंता ना थी क्योंकि एक तो भुनगी दो एक दिन भूकी रहने से मर नहीं सकती थी और यदि देवियोग से मर भी जाती तो उसकी जगह दूसरा गौर बड़ी असानी से बसाया जा सकता था पंडिच जी की यही क्या कम किरपाह थी कि वह भुनगी को अपने गाउं में बसाये वे थे चैत का महीना था और सक्रांती का पर्व आज की दिन नयान का सत्तु खाया जाता है और दान दिया जाता है गरों में आग नहीं जलती और भुनगी का भाड आज बड़े जोरो पर था उसके सामने एक मेला सा लगा हुआ था सांस लेने का भी अवकाश ना था ग्राहकों की जल्दी बाजी पर कभी कभी जुझला पड़ती थी कि इतने में जमिंदार सहाब के यहां से दो बड़े बड़े टोकरे अनाज से बरेवे आप पहुचे और हुकम हुआ कि अभी भून दे भूनगी दोनों टोकरे देखकर सहम उठी अभी दुपैर था और सुर्यास्त के पहले उसे इतना अनाज भूनना असंभव था गड़ी दो गड़ी और मिल जाते तो एक अठवारे के खाने बर को अनाज तो हाथ आ जाता देव से इतना भी ना देखा गया और इन यमदुतों को भेज दिया अब पहर रात तक सेत मेत में भाड जलाना पड़ेगा एक नहराश भाव से दौनों टोकरे ले लिए चपरासी ने डाट कर कहा देर ना लगे नहीं तो तुम जानोगी भूनगी यहीं भैटे रहो जब भून जाए तो लेकर जाना किसी दूसरे के दाने छूं तो हाथ काट ले न बैटने की हमें चुटी नहीं लेकिन दीसरे पहर तक दाना भून जाए चपरासी तो यह तागित करके चलते बने और भूनगी अनाज भूनने लगी लेकिन मन भर अनाज भूनना कोई हसी तो नहीं थी और उस पर बीच बीच में भूनाई बंद करके भाड़ भी जोकना पड़ता था अतेव तीसरा पहर हो आया और आधा काम भी ना हुआ उसे भै हुआ कि जमिदार के आदमी आते होंगे और आते ही गालियां देंगे मारेंगे उसने और वेक से हाथ चलाना शुरू किया रास्ते की और ताक्ती और बालू नांद में छोड़ती जाती यहां तक की बालू ठंडी हो गई सेवडे निकलने लगे और इसकी समझ में ने आता था कि वे क्या करे क्या ना करे ना भूनते बनता था ना छोडते बनता था सोचने लेगी कैसी विपत्ती है पंडिजी को कौन मेरी रोटिया चला देते हैं कौन मेरी आसु पोस देते हैं अपना रक्त जलाती हूं तब कहीं दाना मिलता है लेकिन जब देखो खोपड़ी पर सवार रहते हैं इसलिए ना कि उनकी चारंगुल धर्ती से मेरा निस्तार हो रहा है क्या इतनी सी जमीन का इतना मोल है ऐसे कितने ही टुकड़े गाउं में बेकाम पड़े हैं कितनी बक्रियां उजाड पड़ी है वहां तो केसर नहीं बचती और मुझी पर क्यों यह आठो पैर धोंस रहती है कोई बात हुई और यह धमकी मिली कि भाड़ खोद कर फेक दूँगा उजाड दूँगा मेरे सिर पर कोई और होता तो क्या बोचारे सुननी पड़ती सैनी पड़ती वह इन्ही कुदसित विचारों में पड़ी हुई थी कि दोनों चपरासियों ने आकर करकश स्वर से का अरी क्यों रही दाने भुन गए भुनगी ने रिडर होकर कहा भुन तो रही हो देखते नहीं हो सारा दिन भुईत गया और तुमसे इतना अनाज ना भुना गया यह तो तु दाना भुन रही है यह उसे चौपट कर रही है यह तो बिल्कुल सेवडे हैं इसका सत्तु बनेगा हमारा सत्या नाश कर दिया है देख तो आज महाराज तेरी क्या गति करते हैं और परिणाम यह हुआ कि उसी रात को भाड खोट डाला और अभागी नी विद्वा निरावलंब हो गई भुनगी को अब रोटियों का कोई सहारा ना रहा गाउवालों को भी भीड के भाड के विद्वान सोजाने से बहुत कष्ट होने लगा कितने ही गरों में दुपैर को दाना ही ना महसर होता लोगों ने जाकर पंडी जी से कहा कि बुड़िया को भाड जलाने की आग्या दे दीजे लेकिन पंडी जी ने कुछ धियान ना दिया वे तो अपना रॉब घटा ना सकते थे बुड़िया से उसके कुछ शिप्चिंत को ने अनुरोध किया कि जाकर किसी दूसरे गाउं में क्यों नहीं बस जाती लेकिन उसका हर्दै इस प्रस्ताव को स्विकार न करता इस गाउं में उसने अपने पचास वर्ष काटे थे यहां के एक एक पेड़ पत्ते से प्रेम हो गया था जीवन के सुक दुख इसी गाउं में भोगे थे अब अन्तिम समय वे इसे कैसे त्याक दे यह कल्पना ही उसे संकट में जान पड़ती थी दूसरे गाउं के सुक से यहां का दुख भी प्यारा था इस प्रकार एक महिना पूरा गुजर गया प्रात्यकाल था पंडित उद्यवान अपने दो तिन चप्रासियों को लिए लगान वसूल करने जा रहे थे कारिंदों पर उन्हें विश्वास ना था नजराने में डान डान बाद में रसूर मेवे किसी अन्य व्यक्ति को शरीक न करते थे बुडिया के भाड़की और ताका तो बदन में आग लग गई उसका पुना रुद्धार हो रहा है बुडिया बड़े वेक से उस पर मिट्टी के लोंदे रख रही कदाचित उसने कुछ रात रहते ही काम में हाथ लगा दिया था और सूरिया उद्धा होते ही उसे समाप्त कर देना चाहती थी उसे लेश मातर भी शंका ना थी कि मैं जमिदार के विरुद कोई काम कर रही हूँ क्रोध इतना चिर्जीवी हो सकता है इसका समाधान भी उसके मन में ना था एक प्रतिभाशाली पुरुष किसी दीन अबला से इतना इतना क्रोध रख सकता है उसे ध्यान भी ना था वैस्व भावत है मानव चरितर को इसमें कहीं उचा समझती थी लेकिन हाँ हद भागी नहीं तुने धूप में ही भाल सफेद किये सहसा उध्यबान ने गरच करका किसके हुकम से भुनगी ने हक पका कर देखा तो साम नहीं जमीदार महोदय कड़े थे उध्यबान ने फिर पूचा किसके हुकम से बना रही हो भुनगी ड़ते भी बुली सब लोग कहने लगे बना लो तो बना रही हो तो मैं अभी उसे खुदबा डालूँगा यह कहकर उन्होंने भाड़ को एक ठोकर मारी गीली मिट्टी सब कुछ लिये दिये बैठ गई और दूसरी ठोकर नान पर चलाई लेकिन बुड़िया सामने आ गई और ठोकर उसकी कमर पर पड़ी अब उसे भी क्रोधा गया कमर से लाते वे बुली महराज तुम्हें आदमी का डर नहीं तो भगवान का डर तो होना ही चाहिए मुझे इस तरह उजाड कर क्या पाऊगे क्या इस चार उंगल धर्ती में सोना निकल आएगा मैं तुम्हारे भले को कहती हूँ दिन की हाए मत लो मेरा रोवा दुखी मत करो उधैबान अब तो यहाँ फिर भाड ना बनाएगी भाड ना बनाऊँगी तो खाऊँगी क्या तेरे पेट का हमने ठेका नहीं लिया है अरे टहल तो तुम्हारी करती हूँ तो खाने को कहा जाओ गाउ में रहोगी तो टहल करनी पड़ेगी टहल तो तभी करूँगी न जब भाड बनाऊँगी गाउ में रहने के नाते टहल नहीं कर सकती उधैबान तो छोड़ कर निकल जा क्यों छोड़ कर निकल जाओ बारा साल खेट जोतने से असामी काश्टकार हो जाता है और मैं तो इस जोपड़े में बुड़ी हो गई मेरे सास ससुर और उनके बाब दादे इसी जोपड़ी में रहे अब इसे यमराज को छोड़ कर और कोई मुझसे नहीं ले सकता उधैबान अच्छा तो अब कानून भी बगारने लगी हाथ पैर पढ़ दी तो चाहे में रहने भी देता लेकिन अब तो तुझे निकाल करके ही दम लूगा उसने चप रासियों से कहा अब ही जाकर इसकी पत्तियों के धेर में आग लगा दो देखे कैसे भाड बनता है एक शण में हाहकार मच किया जो आला शिखर अकास से बात करने लगी उसकी लप्टे किसी उनमत की भाती इधर उधर दोड़ने लगी सारे गाउं के लोग इस अगनी परवत के चारो और जमा हो गए भुनगी अपने भाड के पास उदासिन भाव से खड़ी ये लंका धहन देखती रहे अकस्मात वै वेग में आकर उसी अगनी कुंड में कूद पड़ी लोग चारो तरफ से दोड़े लेकिन किसी की हिम्मत ना बड़ी की आक के मुमें जाए और शन मातर में उसका सूखा हुआ शरीर अगनी में समाविष्ठ हो गया और उसी दम पवन भी वेक से चलने लगा उद्रवगामी लप्टे पुर्व दिशा की और दोड़ने लगी भाड के समीपी किसानों की कई जोपड़िया थी वह सब उनमत जुआलाओं का ग्रास बन गई इस प्राती बादी प्रोथ साही तोकर लप्टे और आगे बढ़ी सामने पंडित उदैबान की बखारती उस पर जपटी अब गाउं में हलचल पड़ी आग बुजाने की तैयारिया होने लगी लेकिन पानी के छीटों ने आग पर तेल का काम किया जुआलाएं और भड़की और पंडित जी के विशाल भवन को दबोच बढ़ी और देखते ही देखते वै भवन उस नौका की भाती जो उन्मत तरंगों के भी जखोरे खा रही थी अगनी सागन में विलीन हो गया और क्रंदन धोनी जो उसकी भसमा वशेष से में प्रस्फूटित होने लगी भुनगी के शोक मैं विलाब से भी अधिक करुणा कारी था